तो welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज के इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे तो यकीन मानिएगा स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट इस क्लास के अंदर हम लोग एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करने वाले जो कि इस टॉपिक से बात करें तो आप सभी की एसएससी, बीपीएससी ऐसे तमाम एग्जाम, रेलवे, जीडी, आर्मी में से तमाम एग्जामों में यहाँ से भर भर के प्रश्न पूछे जाते हैं। उस टॉपिक की बात करें स्टूडेंट, उस टॉपिक का क्या नाम है तो दिल्ली सल्तनत काल। दिल्ली सल्तनत काल यानी कि इससे बनने वाले टॉप हंड्रेड, टॉप यहाँ पर हंड्रेड एमसीक्यू क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो कि आप सभी के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसा कि स्टूडेंट आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे कि सारे प्रश्न आप सभी के एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया, जो कि आप सभी के एग्जाम में आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। और इस क्लास के अंदर स्टूडेंट मैं आपसे बता दूं कि टोटली हंड्रेड क्वेश्चन को सिलेक्टेड लिया गया है, जो कि आपसे के एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगर आपसे इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप इस क्लास का पीडीएफ कहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। पहले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का पहला प्रश्न है, <clears throat> गजनी का वह प्रथम शासक कौन था जो खलीफाओं से सुल्तान की उपाधि धारण ग्रहण कर सुल्तान कहलाने वाला प्रथम शासक बना। अगर स्टूडेंट आपसे हो सके कि पहले टॉपिक कभी पढ़ चुके हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप सभी को रिवीजन के तौर पर काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला, ठीक है ना, क्योंकि पढ़ा हुआ कभी जाया नहीं जाता है। आपसे मेहनत करेंगे तो आपके मेहनत का फल जरूर मिलेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि महमूद गजनवी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का सेकेंड नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि महमूद गजनवी के सभी आक्रमणों के बीच हमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? यानी कि महमूद गजनी ने ग्यारह सॉरी एक हजार ईसा पूर्व से एक हजार छब्बीस के बीच जो भी महत्वपूर्ण युद्ध को आक्रमण में किया है वो सबसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण युद्ध कौन सा रहा है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का सी, यानी कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण जो किया था। अब यहाँ पर प्रश्न आपसे कि एग्जाम में यह भी बन सकता है कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किसने किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का महमूद गजनवी, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
एंड अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का थ्री नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण का उद्देश्य क्या था? यानी कि महमूद गजनवी ने जो भारत पर आक्रमण किया था वो किसके लिए आक्रमण किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मध्य एशिया में एक बड़े साम्राज्य की स्थापना के लिए धन प्राप्त करना। यानी को भारत से धन प्राप्त करने के लिए आया था, क्योंकि पहले भारत को सोने की चिड़िया बोला जाता था, लेकिन ऐसे बाद जाकर के सोने की चिड़िया को लूट के लेके चले गए, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे, ठीक है ना। तो बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का फोर नंबर प्रश्न है कि महमूद गजनवी के भारत पर आक्रमण के समय भारत आए विद्वान अलबरूनी के ने किस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की? यहाँ पर यह प्रश्न काफी इंपोर्टेंट है कि अल्ब अलबरूनी ने कौन से ग्रंथ की रचना किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर बी, किताब उल हिंद का रचना किया था। तो ऑप्शन नंबर बी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का। एंड अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का फाइव नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? यानी कि दिल्ली सल्तनत की अगर हम दरबारी भाषा की बात करें स्टूडेंट तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का क्वेश्चन नंबर फाइव का बी, यानी कि फारसी, फारसी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो आगरा नगर की स्थापना के बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का डी, यानी कि सिकंदर लोदी। स्टूडेंट मैं यहाँ पर आप सभी को एक और इम्पोर्टेंट बात बताना चाहता हूँ कि आप सभी किसी भी टॉपिक से एक से दो क्वेश्चन या दो से तीन क्वेश्चन अटेंड करके कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर आप सभी को किसी भी टॉपिक के अगर नॉलेज पूरा होल नॉलेज नहीं है तो आप सभी एग्जाम में कुछ भी नहीं कर पाइएगा। क्योंकि जब भी आप सभी को सिलेबस निकाला जाता है, ऐसे कोई भी एग्जाम की हम बात करते हैं तो वहाँ पर सिलेबस जो दिया जाता है उसमें इतिहास के ऐसे तमाम जो टॉपिक है उसको भी दिया जाता है। लेकिन आप सभी टॉपिक वाइज अगर अपने प्रिपरेशन को स्ट्रोंग नहीं करते तो आप सभी एग्जाम में कुछ नहीं कर पाइएगा, क्योंकि किसी भी टॉपिक से एक, दो, एक से दो क्वेश्चन करके आप लोग क्या कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों आप लोग टॉपिक वाइज इसका रिवीजन करना चालू कर दीजिए। किसी भी फील्ड में बात करें, वो इतिहास हो या आपसे के भूगोल हो या आपसे के कुछ भी संविधान हो, कुछ भी की बात किया जा रहा है, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से वह दिल्ली का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु चौगान पोलो खेलते समय हुई थी। यानी कि निम्नलिखित में से दिल्ली का सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु पोलो खेलते समय हुई थी। तो पोलो खेलते समय किसकी मृत्यु हो गई थी? तो सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक, सॉरी कुतुबुद्दीन ऐबक की जो मृत्यु थी वो पोलो खेलते समय हुई थी। अब यहीं पर थोड़ा सा हम लोग बात कर लेते हैं कि पोलो में खिलाड़ियों के एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितना होता है। तो पोलो में दोस्तों खिलाड़ियों की संख्या की बात करें तो चार होता है, एंड वहीं पर बात करें तो वाटर पोलो के तो सात होता है। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं, थोड़ा सा बीच बीच में अगर एक दो पॉइंट मिल जाता है तो मैं आपसे करवा देता हूं ताकि आप लोगों को देखिए यार, आप लोग अगर एक क्वेश्चन याद करते तो कोई बेनिफिट नहीं है। अगर एक क्वेश्चन के साथ आप लोग पचास क्वेश्चन नहीं बनाते ना तो आप लोग कुछ नहीं उखाड़ पाएगा एग्जाम में, मैं आपसे उस चैलेंज देता हूँ। अगला प्रश्न आपसे का एट नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो कुव्वत उल कुल उल इस्लाम मस्जिद के निर्माण की बात करें कि किसके द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इस मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न आप सभी का नाइन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके बीच हुई थी? तो तराइन की पहले युद्ध के बात करते स्टूडेंट, देखिए आप सभी के एग्जाम में अगर बात करें ना, कोई भी एग्जाम हो तो वहां से युद्ध के प्रश्न पूछेगा ही पूछेगा एग्जामिनर, कभी ये टॉपिक को नहीं भूलता है कि कौन सी युद्ध किसके बीच हुआ था या कब हुआ था, कौन विजय प्राप्त किया था, कहां पर हुआ था, ठीक है। तो नाइन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान। यहीं पर थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम लोग कि पानीपत का जो प्रथम युद्ध था वो कब हुआ था। तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध था स्टूडेंट आप सभी के 1526 यानी कि 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुआ था, जिसमें कि बाबर अपना झंडा फहरा करके विजय प्राप्त किया था, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा जो मोस्ट इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट जो आप सभी के जो वार है उसको याद कर लीजिएगा।
एंड अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट आप सभी का यहाँ पर टेन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है। यहाँ पर आपसे से कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस खलजी शासक ने दिल्ली के राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने ससुर की हत्या कर दी। भैया ऐसे ऐसे भी लोग धरती पर थे और है भी कि अपने राज सिंहासन को प्राप्त करने के लिए अपने ससुर का ही मतलब गला दबा दिया, जिससे कि अपने ससुर का राज हमें मिल जाए। तो कौन था ऐसा? तो 10 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का अलाउद्दीन खलजी। अलाउद्दीन खलजी एक ऐसा व्यक्ति था, इसको क्या बोला जाए कि अपने आ, अपने राज सिंहासन को पाने के लिए, दिल्ली के राज सिंहासन को पाने के लिए अपने ससुर के गला दबा दिया था, यानी कि मेरे उसका हत्या कर दिया था। तो ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं, इलेवन नंबर प्रश्न है कि रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो रजिया सुल्तान के बात करते कि रजिया सुल्तान किसकी बेटी हुआ करती थी, तो राइट आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश। इल्तुतमिश जो था वो रजिया सुल्तान के पिता हुआ करते थे, इल्तुतमिश। तो 12 नंबर प्रश्न स्टूडेंट आप सभी से पूछा जा रहा है कि मुहम्मद गोरी विजित प्रदेश में देखभाल के लिए निम्नलिखित में से किस विश्वसनीय जनरल को छोड़कर गया था? यहाँ पर पूछा तो यहाँ पर ध्यान देखते हैं कि प्रश्न क्या कह रहा है कि मुहम्मद गोरी विजित प्रदेशों की देखभाल के लिए निम्नलिखित में से किस विश्वसनीय जनरल को छोड़ गया था, छोड़कर गया था। तो 12 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का 13 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए थे? यानी कि किसके, कौन ऐसा राजा था जिसके शासनकाल में मंगोल जो थे वो अत्यधिक क्या किए थे कि आक्रमण किए थे। तो राइट आंसर हो जाएगा 13 का ऑप्शन नंबर बी यानी कि अलाउद्दीन खलजी हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 14 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि तराइन के द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया था। तो यहाँ पर बात करते हैं तराइन के द्वितीय युद्ध की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो किसको कि, आ, किसने किसको पराजित किया था, तो 14 का जगह डी यानी कि मुहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज को पराजित किया था। जो जो मुहम्मद गोरी था वो पृथ्वीराज को क्या किया था कि पराजित किया था। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का 15 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि सन तेरह सौ उनतीस और तेरह सौ तीस के बीच किसने तांबे के सिक्के के रूप में, तांबे के सिक्के के रूप में प्रमाण स्वरूप मुद्रा संकेतित मुद्रा टोकन करेंसी प्रचलित किया था? तो पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मुहम्मद बिन तुगलक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को बात करते स्टूडेंट आप सभी का सोलह नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि दिल्ली के किस सुल्तान सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधियों विरोधों का मिश्रण बताया है? सोलह का हो जाएगा सी, यानी कि Muhammad bin Tughlaq, option number C हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं सत्रह नंबर प्रश्न है कि लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो लोधी वंश के अंतिम शासक की अगर हम बात करते तो ये था इब्राहिम लोधी। इब्राहिम लोधी को ही हरा करके जो बाबर था वो लोधी वंश पर अपना राज्य मतलब अपना शासन किया था, लोधी वंश को ही परास्त करके, जो कि इब्राहिम लोधी के साथ पानीपत का प्रथम युद्ध जीता था, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का अठारह नंबर प्रश्न है कि इनाम भूमि किसे दिया जाता है? इनाम भूमि किसे दिया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का अठारह का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, यानी कि विद्वान और धार्मिक व्यक्ति को दिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं <clears throat> उन्नीस नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक, दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक कौन थी? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का उन्नीस का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रजिया सुल्तान हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली पर पहले शासी, शासन करने वाली जो महिला थी वो थी रजिया सुल्तान, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का ट्वेंटी नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है। एंड ट्वेंटी नंबर प्रश्न है कि दिल्ली के प्रथम सुल्तान कौन थे जिन्होंने दक्षिणी भारत को पराजित करने का प्रयास किया था? दिल्ली के प्रथम सुल्तान कौन थे जिन्होंने दक्षिणी भारत को पराजित करने का प्रयास किया था? तो ट्वेंटी का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि Alauddin Khalji. Option number C student आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का ट्वेंटी वन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो इसके बाद बात करें ये कहाँ से आया था, तो ये आया था आप सभी के मोरक्को से। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ये आया था कहाँ से, मोरक्को से। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न है कि भारत पर प्रथम तुर्क, तुर्क आक्रमण करने वाला कौन था?
तो भारत पर प्रथम तुर्क आक्रमण करने वाले की बात करें तो ये था आप सभी का महमूद गजनवी था। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 22 का। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं 23 नंबर की, निम्नलिखित में से कौन अपने को बुत, बुत आसिकन कहता था, यानी कि मुक्ति भंजन। तो राइट आंसर हो जाएगा 23 का ऑप्शन नंबर ए यानी कि महमूद गजनवी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 24 नंबर प्रश्न है कि महमूद गजनवी ने कौन से उपाधि धारण किया था। तो मोहम्मद गजनवी के बात करें कि कौन से उपाधि को धारण किया गया, धारण किया था, तो 24 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी यानी कि ए और बी दोनों, यानी कि यामिन उद, उद दौला, उसके बाद अमीन उ, उल मिलत, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 25 नंबर प्रश्न है कि महमूद गजनवी ने भारत में प्रथम आक्रमण किस राज्य के विरुद्ध किया था। 24 का जाएगा ए यानी कि हिंदू सार यानी कि ब्राह्मण सारी, ठीक है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 26 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि हिंदू शाही राज्य की राजधानी थी, यानी कि हिंदू शाही राज्य की राजधानी क्या थी। ऐसे भी आप सभी के प्रश्न एग्जाम में बार बार देखने को मिल जाते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का उदभांडपुर या ओ हिंद या वह हिंद, ठीक है ना। ये तीनों में से कोई भी आप लोग बोल सकते हैं एंड तीनों को आप सभी याद रखना है ताकि एग्जाम में कोई भी आप से पूछा जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 27 नंबर प्रश्न है कि महमूद गजनवी का भारत में अंतिम आक्रमण किसके विरुद्ध हुआ था। तो महमूद गजनवी का भारत में अंतिम आक्रमण की बात करें तो 27 का हो जाएगा डी यानी कि जाट था, जाट, जाट के विरुद्ध हुआ था। अगला प्रश्न आपसे 28 नंबर की हिंदू शाही राज्य का कौन सा शासक तुर्क से बार बार पराजित होने के कारण ग्वालीवश आत्मदाह कर लिया। 28 का हो जाएगा ए यानी कि जयपाल था, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं आपसे का 29 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, करे कि महमूद गजनवी किस वंश का था। तो महमूद गजनवी के बात करें स्टैंड की किस काल का हो जाता है, तो 29 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि यामिनी।
तो अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का तीस नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा कि महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाले इतिहासकारों में से कौन शामिल नहीं था। तो तीस का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि शाहनामा का लेखक फिरदौसी। शाहनामा का लेखक फिरदौसी जो थे वो शामिल नहीं थे। तो ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का थर्टी वन नंबर है कि महमूद गजनवी के आक्रमण के परिणाम स्वरूप कौन सा शहर फारसी संस्कृति का केंद्र बना गया बन गया। तो थर्टी वन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि लाहौर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट आप सभी का थर्टी टू नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने ढोल के तेज आवाज के साथ एक महिला को अपने पति के चिंता के साथ स्वयं को जला लेने के दृश्यों का दृश्यों का भयानक चित्रण किया है। तो थर्टी टू का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि Ibn Ibn Battuta. Option number A आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा इबन तूता। अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का थर्टी थ्री नंबर प्रश्न है कि भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक माना जाता है। तो भारत में मुस्लिम राज्य के संस्थापक की बात करें कि किसे माना जाता है, तो थर्टी थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि Mahmud Ghori. Option number A student आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा महमूद गोरी हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न को और बात करते हैं थर्टी फोर नंबर, किसने ईफादारी प्रथा चलाई थी। थर्टी फोर का हो जाएगा आप सभी का सी यानी कि इल्तुतमिश हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का थर्टी फाइव नंबर की लाख आ, लाख बस बस्ख के नाम से जाने जाने वाला भारतीय शासक कौन था। तो थर्टी फाइव का हो जाएगा आप सभी का सी यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं आप सभी का थर्टी सिक्स नंबर प्रश्न कि तेरहवीं सदी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था। तो तेरहवीं सदी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी की बात करें तो ये हो जाता है आप सभी के खान। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा खान। एंड अगला प्रश्न है थर्टी सेवन नंबर की भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था। तो भारत में स्टूडेंट आपसे गुलाम वंश के संस्थापक अगर हम बात करते हैं तो थर्टी सेवन का हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि ये कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाएगा।
एंड अगले प्रश्न को बात करते हैं आपसे थर्टी एट नंबर की कुतुब मीनार के कार्य को किसने पूरा किया था? तो कुतुब मीनार के कार्य की बात करते हैं स्टूडेंट कि किसने पूरा किया था, तो थर्टी एट का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा थर्टी एट का सी, यानी कि इल्तुतमिश ही था जिसने कि उसका आ, मतलब क्या किया, कार्य को शुरू करवाया, ठीक है ना। अगला प्रश्न थर्टी नाइन नंबर की निम्नलिखित में से दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान कौन था? तो दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान के बात करते स्टूडेंट तो थर्टी नाइन का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि Ghiyasuddin Tughlaq. Ghiyasuddin Tughlaq is right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो अगले प्रश्न को और बात करते हैं आपसे का यहाँ पर फोर्टी नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि पंजाब के हिंदू शाही राजवंश को किसने स्थापित किया था? तो पंजाब के यहाँ पर राज राजवंश को हिंदू शाही राजवंश को किसने पराजित किया था? तो किसने स्थापित किया था? तो चालीस का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी यानी कि कलर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करें तो स्टूडेंट आपसे का थर्टी वन नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि वह रोमन सम्राट अगस्त अगस्टस की भांति संविधान था किस वह दूसरे की तरह शक्तिशाली न लगे और वह दूसरे के स्तर से अधिक न लगे, यह स्तंभ किसका है, यह संदर्भ किसका है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपसी का फोर्टी वन का ऑप्शन नंबर ए यानी कि बहलोल लोदी। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आपसी का फोर्टी टू नंबर प्रश्न कि अल्बेरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? यानी कि बात किया जाए कि किसके काल में ये क्या था, जो था वो इतिहासकार था। तो फोर्टी टू का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा फोर्टी टू का ए यानी कि Mahmud Ghaznavi, option number A. अगला प्रश्न आपसे का फोर्टी थ्री नंबर निम्नलिखित में से कौन शासक दाब सुल्तान राजवंश से संबंधित है? तो फोर्टी थ्री का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए यानी कि इल्तुतमिश हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आ, तो अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का प्रश्न नंबर है चौदह नंबर है कि दक्षिणी अफ्रीका यात्री इल्बुल इब्न बतूता किसके शासनकाल में आया था? तो ये बात किया जाए आप सभी के तो राइट आंसर ऊपर देखते हुए और राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का क्वेश्चन नंबर चौवालीस का ऑप्शन नंबर डी।
चौवालीस का सी, मोहम्मद बिन तुगलक। अगले प्रश्न पर बात करते हैं फोर्टी फाइव नंबर की मोहम्मद गजनवी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया है? अब यही तुम लोग को याद नहीं है कि आखिर कब या, कब ये पूछा गया था। अब बेइज्जती करवाओगे हमारा लग रहा है। रुको रुको रुको, पेंट कर लेने दो पहले।
मेहरारू के हिस्सा है। चार गो बना के दे और बना लेगा।
तो अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 46 नंबर प्रश्न है कि किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया है? तो 46 का हो जाएगा आप सभी का डी यानी कि मुबारक शाह खलजी हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 47 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है। 47 नंबर का रहा है कि लोधी वंश का, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो लोधी वंश के संस्थापक हो जाएगा 47 का सी यानी कि बहलोल लोधी। अगला प्रश्न आप सभी का भारतीय इतिहास, इतिहास में बाजार नियमों मूल्य नियंत्रक पद्धति की शुरुआत की थी। तो ये किया था उसी के ये किया था उसी का 48 का डी यानी कि अलाउद्दीन खिलजी हो जाएंगे। एंड अगला प्रश्न आपसे 49 नंबर की राज्य, राज्य सभाओं में उल, उलेमा, उलेमा, उलेमा नहीं यार, यहाँ पर उलेमा, उलेमा के दखल का विरोध किया किस सुल्तान ने किया था? तो 40 का मैं राइट आंसर आपसे बताना चाहता हूँ कि 49 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी यानी कि अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आपसे का एटी, यहाँ पर फिफ्टी नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि अल्बेरूनी द्वारा रचित पुस्तक किताब उल हिंद का तारीख उल हिंद में किन विषयों की समीक्षा की गई है? पचास का आंसर हो जाएगा डी यानी कि इनमें से सभी को यानी कि जो भी दिखाई दे रहा है आप सभी को, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं उसी का कि अल्बेरूनी का पूरा नाम क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आप सभी का इक्यावन का ऑप्शन नंबर ए यानी कि अबू रेहान महमूद हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अभी दोस्तों आप सभी देख पा रहे हैं कि अगला प्रश्न आप सभी का फिफ्टी टू नंबर के ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण किसे कहा जाता है? तो 42 का हो जाएगा किताब उल हिंद को। अगला प्रश्न आपसे फटाफट थोड़ा सा करेंगे। 53 का है कि वैद बहिंद का युद्ध निम्नलिखित में से किसके बीच हुआ था? तो ये हुआ था उसी के मोहम्मद गजनी और आनंदपाल के बीच। अगला प्रश्न उसी का 53 नंबर के दिल्ली सल्तनत का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने अस्थायी सेना रखी थी? तो वो था उस सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि अल, अलाउद्दीन खलजी हो जाएंगे। एंड अगला प्रश्न है उसी का यहाँ पर करे एटी वन नंबर के निम्नलिखित दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से कितने आ, किसने तैमूर शासक मिर्जा शाहरुख के अधिर अधिराज्य में आना स्वीकार किया? तो राइट आंसर हो जाएगा उसी का फिफ्टी फोर फिफ्टी फाइव का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, यानी कि खिजरा खा सैयद। एंड अगले प्रश्न पर बात करते हैं आप सभी का, तो दिक्कत है ना। एंड अगले प्रश्न पर बात करते हैं आप सभी का, अगला प्रश्न 58 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि इब्राहिम लोदी के बारे में निम्न में से क्या सत्य नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का सी, यानी कि दौलत खान ने काबुल के शासन बाबर को इब्राहिम लोदी को हराने के लिए बुलाया था। अगला प्रश्न आपसी का सिक्सटी यहाँ पर फिफ्टी नाइन नंबर की निम्न में से किसका आक्रमण भारत पर किया गया द्वितीय तुर्क आक्रमण था? तो ये हो जाएगा आपसी के Mohammad Ghori, option number B हो जाएंगे। अगला प्रश्न है कि मोहम्मद गोरी का किस वंश किस वंश का था? तो मोहम्मद गोरी की बात करें तो आप सभी का साठ का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का साठ का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का बी, यानी कि सन संसवनी संसवनी ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का सिक्सटी वन नंबर प्रश्न कि मोहम्मद गोरी को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो मोहम्मद गोरी के अन्य नाम की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा सिक्सटी वन का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से सभी, यानी कि इसे बहुत सारे नामों से जाना जाता है। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का सिक्सटी थ्री नंबर की भारत का वह पहला राजा कौन था जिसने अब जिसने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था? तो सिक्सटी थ्री का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सोलंकी शासक भीम द्वितीय ने। एंड अगले प्रश्न को भागने या भगते भगते खड़े में। अगला प्रश्न है कि अब मोहम्मद गोरी एवं पृथ्वीराज चौहान के बीच विरोध के मूल्य मूल्य मूल में था। तो सिक्सटी फोर का हो जाएगा आप सभी का यानी कि भट्टी यानी कि ताबर हिंद हिंदी। अगला प्रश्न सिक्सटी फाइव नंबर की मोहम्मद गोरी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भारतीय आक्रमण था। तो ट्वेंटी फाइव का सॉरी सिक्सटी फाइव का हो जाएगा आप सभी का सी, यानी कि
धंधा कऽ के ना रुपया देबऽ।
बर्दाश्त करी कोई।
अगला प्रश्न है उसी का मोहम्मद गोरी एवं कनौज के राजा जयचंद के साथ ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ युद्ध किस नाम से जाना जाता है? तो उस युद्ध के बात करें स्टूडेंट तो वो जाना जाता है आप सभी का सिक्सटी सिक्स का हो जाएगा आप सभी का सी यानी कि चंदावर का युद्ध हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मोहम्मद गोरी का अंतिम आक्रमण किसने किया था? तो ये हो जाएगा आप सभी का सिक्सटी एट का, सिक्सटी सेवन का, sixty seven option number A हो जाएगा, सिक्सटी सॉरी इसका आंसर बी होगा गज गजनवी, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का। अगला प्रश्न है सिक्सटी नाइन नंबर की मोहम्मद गोरी के किस सेना ने बिहार राज्य, बिहार विजय, बंगाल विजय और एवं असम आक्रमण का विजय किया है? तो यहाँ पर मैं बता दूं कि तेरह यहाँ पर जो था वो राइट आंसर हो जाएगा आपसे सिक्सटी नाइन का ऑप्शन नंबर बी यानी कि खयातिरुद्दीन मोहम्मद बिन अखियार खलजी। एंड अगले प्रश्न को बात करते थोड़ा सा सो, सोच विचार लेते हैं कि भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक मोहम्मद गोरी ने संस्थापक किया। देखिए पूछिए अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के आक्रमण के समय देवनागरी का शासक कौन थे? तो सत्तर का एक सॉरी इकहत्तर का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि रामचंद्र देव हो जाएंगे। एंड अगला प्रश्न है सिक्सटी नाइन नंबर, तो बहत्तर नंबर प्रश्न की जब उससे राजस्व प्राप्त कर, करते हैं तो वह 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 नियम वह शहरीयता के नियमों का आ, आ, आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र था।
हमनी के ले लेवे के ना तो पैसा लेते ना।
बहमनी के यह कथन किस सुल्तान के लिए है? तो सिक्स सेवेंटी टू का जो राइट आंसर हो जाएगा आपसे सेवेंटी टू का ऑप्शन नंबर सी यानी कि अलाउद्दीन खिलजी। एंड अगले प्रश्न पर बात करते हैं सिक्सटी थ्री नंबर की सल्तनत काल में मुगल मुगल रा, राजस्व का सर्वोच्च।
सबकर हिस्सा ओरा गइल खाली उनकर हिस्सा ह खा। हमनी का दूसरे घर पे बन गइल। अब दू जनी के हमनी के हिस्सा ओरा गइल।
तो अगले प्रश्न पर बात करते हैं आपसे का सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न है, यहाँ पर क्या था सेवेंटी थ्री नंबर था, ठीक है ना। सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न है कि तैमूर के आक्रमण के बाद अब भारत में किस वंश का पराजित हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का सेवेंटी फोर का ऑप्शन नंबर हो जाएगा। सेवेंटी फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी यानी कि सैयद वंश हो जाएगा, ठीक है ना। अ, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का सिक्सटी।
तो बात करते अगले प्रश्न की ओर। एंड अगला प्रश्न आप सभी का कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए उपाय किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि फिरोज तुगलक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 78 नंबर प्रश्न कि नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश का कारण है। तो नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश के कारण बात करें तो इसका हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए मुसलमान। अगले प्रश्न को और बात करते हैं सेवेंटी नाइन नंबर की तक तबकात ए नासिकी का लेखक कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी मिनहाज उस सिराज हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 80 नंबर प्रश्न की अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने किया था? <clears throat> ये क्वेश्चन आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड राइट आंसर हो जाएगा Alauddin Khalji option number C. अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 81 नंबर प्रश्न की कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी क्या थी? कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी की बात करें तो लाहौर हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 82 नंबर प्रश्न है। तो अगला प्रश्न दिया हुआ है आप सभी का 82 नंबर कर रहा है कि अलाउद्दीन खलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि जफर खां हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 83 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि तुगलक नामा के रचनाकार का नाम क्या है? तो तुगलक नामा के बात करें रचनाकार का नाम क्या हो जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 83 का ऑप्शन नंबर सी यानी कि अमीर खुसरो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 84 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है। एंड 84 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अगदा प्रदान किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा 84 का ऑप्शन नंबर बी यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रदान किया गया था। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का क्वेश्चन नंबर 85 नंबर कह रहा है कि किस सुल्तान के काल में खालिसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई है? राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि अलाउद्दीन खलजी हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का एटी सिक्स नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि सल्तनत काल के सिक्के टका ससगनी एवं जीतल किन धातुओं के बने थे? <clears throat> तो राइट आंसर हो जाएगा 86 का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चांदी और चांदी और तांबा का बना था, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं 87 नंबर की, अमीर कोही नामक एक नया विभाग किस सुल्तान द्वारा शुरू किया गया था? 87 का राइट आंसर हो जाएगा Muhammad bin Tughlaq, option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 88 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी की भूमिका निभाई थी? <clears throat> तो आपसी के खड़ी बोली हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एंड अगले प्रश्न को और बात करते 89 नंबर प्रश्न है कि तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? ठीक है ना, तो 89 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का नासिरुद्दीन मोहम्मद तुगलक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट आप सभी का 90 नंबर प्रश्न है कि भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने किया था? तो भारत में पोलो खेल के प्रचलन की बात करें तो ये किए थे आपसी के तुर्क तुर्कों ने किया था, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 91 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि किसने एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किए? राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Mahmud Ghaznavi, option number B आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं 92 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि अलाउद्दीन खलजी ने निम्नलिखित सेनाओं में से कौन सा तुगलक वंश का प्रथम सुल्तान बना? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 92 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप सभी का गाजी मलिक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट आप सभी का 93 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस राजवंश के अंतर्गत बिजारत का चरमोत्सव हुआ था? 93 का राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी कि तुग तुगलक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का 94 नंबर प्रश्न की तौल की सबसे छोटी इकाई किन है? 94 का हो जाएगा ए, यानी कि रति रति हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 95 नंबर की प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो दरबार में रहे, यानी कि प्रसिद्ध जो कवि थे अमीर खुसरो किसके दरबार में रहते थे? तो अलाउद्दीन खलजी के दरबार में रहा करते थे, ऑप्शन नंबर ए। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं 96 नंबर, किसने सल्तनत काल में प्रचलित डाक व्यवस्था का विस्तार विवरण दिया है? तो राइट आंसर हो जाएंगे इब, इब्न तूता हो जाएगा।
Option number C. And अगले प्रश्न को बात करते हैं 97 नंबर प्रश्न कि तैमूर लंग ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का तेरह सौ अंठानवे, ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न आप सभी का 98 नंबर के दिल्ली के किस मुस्लिम शासक ने शासक के निधन पर इतिहासकार बदायूनी ने कहा राजा को अपनी प्रजा से प्रथा प्रजा को अपने राजा से मुक्ति मिली है। 98 का हो जाएगा बी यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक ऐसे बोले थे। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं उसी का 99 नंबर के दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम बलबन था, यानी कि क्या था? <clears throat> तो ग्यासुद्दीन बलबन हुआ करता था, ऑप्शन नंबर सी। एंड आज के लास्ट प्रश्न की ओर बात करते हैं आपसी का 100 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाया था किंतु उलमाओं ने विरोध किया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट आपसे कमेंट बॉक्स में देना है। I hope student अगर आपसे को इस क्लास में अच्छा लगे तो प्लीज़ इस चैनल सब्सक्राइब का साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे।
अरे यार।
एंड बात करते हैं स्टूडेंट अगर आपसे इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपसे हमारे टेलीग्राम चैनल speed education guru को फॉलो करके वहां से आप सभी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं।
ये थोड़ी।
मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching my class.